देखिए Torque का फिजिकल मीनिंग क्या होता है, Physics की भाषा में Torque किसे कहते हैं, हाँ या ना? देखिए किसी बॉडी, फोर्स तो आप जानते हैं ना, <clears throat> किसी बॉडी में आपने फोर्स लगाया, फोर्स मतलब एक धक्का लगाया और बॉडी अपना डिस्प्लेस हो गई, तो आपने कहा वो धक्का मतलब फोर्स। तो फोर्स एक पुश है या एक पुल है जो किसी बॉडी को या तो डिस्प्लेस कर दे अपनी जगह से या डिस्प्लेस करने की टेंडेंसी रखे। भाई दीवार पे आप ताकत लगाओगे तो दीवार खिसक थोड़ी जाएगी, लेकिन आप ताकत तो लगा रहे हो, फोर्स तो लगा रहे हो। तो हमने कहा कि दीवार के डिस्प्लेसमेंट होने की टेंडेंसी है, तो इसको फोर्स कहते हैं। अब आपने बॉडी पे फोर्स लगाया और बॉडी अपने एक्सिस पे रोटेट कर गई, तो उस फोर्स को Torque कहते हैं। The Torque का Physics के मतलब मीनिंग होता है, मतलब Torque is a force जिसकी टेंडेंसी क्या होती है, किसी बॉडी को अपने एक्सिस के चारों ओर रोटेट कर देना। अगर आप नल खोल रहे हो तो फोर्स लगा रहे हो, तो वो फोर्स क्या कर रहा है, नल को घुमा रहा है, ठीक है। तो ये जो फोर्स आपने लगाया वो क्या है, Torque. <clears throat> तो ये तो हो गया Torque का मतलब क्या होता है, और ये इक्वल किसके होता है, मोमेंट ऑफ द फोर्स के इक्वल होता है। तो लिखिएगा अ Torque और मोमेंट ऑफ द फोर्स, यानी इसको मोमेंट ऑफ द फोर्स भी कहते हैं। और जब आप किसी चीज़ का मोमेंट लेते हैं तो हमने बताया था, जैसे आपने मास का मोमेंट लिया तो आप क्या करते हैं, मास को एक्सिस ऑफ रोटेशन से जो उसकी दूरी है, सो मास बोले तो centre of mass, axis of rotation से दूरी है उसे मल्टीप्लाई कर देते थे। जब आप लीनियर मोमेंटम का मोमेंट लोगे तो लीनियर मोमेंटम का मल्टीप्लाई कर दोगे आर से, जब फोर्स का मोमेंट लोगे तो फोर्स का मल्टीप्लाई कर दोगे, <clears throat> ठीक है। और Torque और moment of the force is required <clears throat> is required to produce angular acceleration, to produce angular acceleration in a particle, in a particle about an axis, about an axis. <clears throat> And it is equal to, and it is equal to the product of the force, product of the force and <clears throat> and the dis, the perpendicular distance, the perpendicular distance of the line of action of force, perpendicular distance of the line of action of force, line of action of force क्या बोल, क्या लिख दिया, बोल दिया हमने, from the axis of rotation, from the axis of rotation. हम यहाँ पर किस, किसी पार्टिकल के बारे में बात करने जा रहे हैं। पार्टिकल देखो ध्यान से, अब इसको हम चूंकि वेक्टर फॉर्म में लिखना है, ये एक, एक सरफेस है, एक प्लेन है, थ्री डी प्लेन हमने बनाया, ठीक है। ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है, ठीक है। यहाँ पर हमने एक प्लेन ले लिया, ये हमने प्लेन ले लिया और ये है एक्सिस ऑफ रोटेशन, यानी इस पॉइंट के अबाउट हमको मोमेंट निकालना है, ठीक है। और यहाँ पर एक पार्टिकल है, ठीक है, और इस पार्टिकल की यहाँ से दूरी कितनी है, आर। अब इस पर एक फोर्स लगा रहे हैं, फोर्स ज़रूरी नहीं है, आप किसी डायरेक्शन में लगा सकते हैं। हमने इस पे फोर्स ऐसे लगाया, मान लिया हमने फोर्स ऐसे लगाया, ठीक है, और ये थोड़ा सा टेढ़ा कर दो इसको, थोड़ा सा ऐसे लगा दो, ये आपने फोर्स ऐसे लगाया, ठीक है, जो कि आर से कितना एंगल बना रहा है, थीटा, ये आर है, ये पी पार्टिकल है, ठीक है। देखिए let P be a particle, paragraph change कर लिखिए, let P be a particle in a plane, let P be a particle in a plane, its position vector from O is R, its position vector is R <clears throat> with respect to origin O, with respect to origin O. The torque acting on this particle is given by, the torque, torque acting on this particle is given by tau is equal to, जो फार्मूला होता है वो होता है R cross F, R cross F होता है, ठीक है। आपने क्रॉस प्रोडक्ट में डायरेक्शन देखनी सीखी है, ए क्रॉस बी की डायरेक्शन कैसे देखते थे? अगर कहीं वेक्टर ए क्रॉस बी लिखा हो और आपसे कहा जाए कि ए क्रॉस बी की डायरेक्शन क्या होती है, तो ये हमने एलेवेंथ में पढ़ा है कि it is perpendicular to A and B both, ठीक है। लेकिन डायरेक्शन देखने का तरीका क्या होता है, <clears throat> याद है या नहीं याद है? मान लेते नहीं याद है, बोले नहीं मान न लो मान ही लो। हम ए की डायरेक्शन में अपनी राइट हैंड की हथेली को करते हैं ऐसे, और जिधर बी होता है उधर अपनी इस उंगलियों को मोड़ते हैं, तो जिधर अंगूठा होता है ना वो डायरेक्शन ऑफ वेक्टर होता है, ठीक है। तो यानी कि आर की डायरेक्शन में अपनी हथेली करेंगे और फोर्स की डायरेक्शन में अपने उंगली को ऐसे मोड़ेंगे, तो जो अंगूठा होगा वो डायरेक्शन ऑफ Torque देगा, और ये कैसे किधर डायरेक्शन में होगा, आर और एफ के परपेंडिकुलर, ठीक है।
<clears throat> अब जरा समझिएगा, ए क्रॉस बी का फॉर्मूला क्या होता है, A B cos theta, sorry A B sine theta. तो अगर हम टाउ की वैल्यू निकालना चाहें, वेक्टर की बात नहीं करेंगे, तो आर इंटू एफ, और आर और एफ के बीच में एंगल कितना दिया हुआ है, देखो जब मैं आपसे कह रहा हूँ आर और एफ के बीच में एंगल, तो देखिए ये आर है ना, ये लाइन आर की है ना, आर से चलिए एफ की तरफ एंटी क्लॉकवाइज, ऐसे चलेंगे आप, तो यानी थीटा हो जाएगा, साइन थीटा। अब आप कहेंगे अच्छा एफ से चलो आर की तरफ इधर, नहीं, अगर एफ से आर की तरफ आप आए तो आप एंटी क्लॉकवाइज नहीं क्लॉकवाइज आ रहे हैं, और क्लॉकवाइज एंगल नेगेटिव होता है, तो फिर आपको यहाँ पर माइनस में लेना पड़ेगा, ठीक है। तो ये फॉर्मूला हो गया tau is equal to R into F into sine theta. अब आप कहेंगे अभी आप जो डेफिनेशन लिखाए हैं Torque की, वो क्या लिखा है जरा पढ़िए, क्रॉस प्रोडक्ट के फॉर्म में तो लिखा नहीं हमने, इट इज इक्वल टू जो लिखा है, it is equal to product of the perpendicular distance from the axis of rotation. तो आप कहेंगे भाई ये जो एक्सिस ऑफ रोटेशन है ये डिस्टेंस परपेंडिकुलर तो है नहीं, क्योंकि आर और एफ के बीच में 90 डिग्री एंगल तो है नहीं। तो हम क्या करेंगे, एफ का जो लाइन ऑफ एक्शन है ना इसको ऐसे बढ़ाएँगे और यहाँ से ये परपेंडिकुलर डाल देंगे, ये हमको डिस्टेंस ये लेनी है, नहीं समझे, लिया यही डिस्टेंस हमने, और ये तो ये वाली डिस्टेंस हम आप आर ले रहे हो। तो देखिए अगर ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, नहीं होगा। अगर हम इस डिस्टेंस को एक्स मान लेते और इस वाले ट्रायंगल में साइन थीटा लगाते तो साइन थीटा होता परपेंडिकुलर एक्स अपान आर, तो एक्स की वैल्यू आर साइन थीटा ले होती नहीं होती है, तो इसलिए ले तो हम आर साइन थीटा ही ले रहे हैं ना, तो डिस्टेंस हम परपेंडिकुलर ही ले रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये जरूरी तो है नहीं कि आर और एफ परपेंडिकुलर हों, तो हम एफ की लाइन ऑफ एक्शन बढ़ाएँगे और यहाँ से परपेंडिकुलर डिस्टेंस लेंगे, ठीक है। तो आपको ये दिखाना नहीं है, दिखा भी दोगे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये आपका Torque हो गया, नोट करें। Where theta is the angle between F and R, where theta is the angle between F and R. इसकी डायरेक्शन क्या होती है, इसकी डायरेक्शन आर और एफ दोनों के परपेंडिकुलर होती है। Its direction is perpendicular to R and F. कोई बोतल आए हो पानी की? नहीं, यहाँ रखी नहीं, बना मैं उसको दिखा देता, अभी हम लेके आएँगे तब दिखा देंगे। बताइए, इट्स डायरेक्ट, इट्स मतलब torque, its direction is perpendicular to R and F. जो टाउ की डायरेक्शन होती है वो आर और एफ के परपेंडिकुलर होती है। <clears throat> अब यहाँ पर एक स्पेशल केस ले लें, स्पेशल केस पहला, अगर थीटा जीरो डिग्री हो या 180 डिग्री हो, मतलब जो एक्सिस है ना इसी के अलावा आप फोर्स लगाओगे। अब जरा देखिए ध्यान से, सावधान, ये एक्सिस है, ये पार्टिकल है, ये एक्सिस है, इसी के अलावा फोर्स लगाओगे, ऐसे ऐसे खींचोगे तो क्या घूमना शुरू कर देगी? भाई जब आप परपेंडिकुलर फोर्स लगाते हो तो घूमना शुरू करेगी, आप अगर फोर्स इधर ही लगाओगे तो घूमना तो शुरू नहीं करेगी। तो टाउ क्या हो जाएगा, then tau is equal to जीरो। भाई जैसे मान लिया दरवाज़ा है, ये मान लिया <clears throat> दरवाज़ा है, ये हिंज होती है जहाँ वो कब्जा लगे होते हैं, ठीक है, ये आर होती है, तो आप फोर्स ऐसे लगाते हो ना इस प्रकार से, यानी इस दरवाज़ा का जो आर है वो उसके परपेंडिकुलर। अब अगर आप दरवाजे पे आप फोर्स ऐसे लगाओ, इसको पकड़ के ऐसे ऐसे अंदर दाबो तो क्या घूमना शुरू कर देगा, या दरवाजे को ऐसे पकड़ खींचो तो घूमना शुरू कर देगा, तब वो टाउ वहाँ पर जीरो होगा, ठीक है। और दूसरा केस ये है कि अगर 90 डिग्री हो जाए थीटा, इफ थीटा बराबर 90 डिग्री, तब तो सो फार सो गुड, क्योंकि साइन 90 की वैल्यू मैक्सिमम होती है, तो उसमें टाउ मैक्सिमम लगेगा। टाउ मैक्स कितना होगा, आर इंटू एफ, ठीक है। अभी हम इसकी डायरेक्शन बताते हैं कि कैसे परपेंडिकुलर होती है। अभी यहाँ कोई बॉटल दिख नहीं रही है, रखी है तो अंदर रखी होगी, ठीक है, अभी बताते हैं, नोट करिए। देखो जैसे हमने कहा Torque वो फोर्स है, Torque वो फोर्स है जो किसी बॉडी को घुमा दे, यही हमने कहा ना। तो अब देखिए उसके लिए आप इस फॉर्मूले को देखिए, अगर टाउ ज़्यादा चाहिए तो आपको एफ बढ़ाना पड़ेगा या तो आर बढ़ाना पड़ेगा। भाई अगर एफ और आर का मल्टीप्लाई करने से टाउ मिलता है तो इन दो में से कोई दोनों वैल्यू बढ़ा दो तो और ज़्यादा टाउ मिलेगा। अब आपको गेट खोलना है, गेट हैवी गेट बहुत लगा हुआ है मान लिया, अब जहाँ हिंज लगी हुई है, हिंज जानते हो ना, जहाँ कब्जे लगे होते हैं, और उसी के पास आप फोर्स लगाओगे तो ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा ना, और अगर उससे दूर लगाओगे जो किनारे तो कम फोर्स लगाना पड़ेगा। तो क्यों? क्योंकि आपने क्या बढ़ा दिया है, आर, आर बढ़ा दिया तो एफ की वैल्यू कम लगाने से भी टाउ आपको मैक्सिमम मिल जाएगा। भाई गेट होता देखा होगा, छोटे बच्चे भी खोल लेते हैं, दूर से उसको खोलना पड़ता है, क्यों? क्योंकि वो आर बढ़ा देते हैं तो एफ अपने आप कम लगाने से ही Torque मैक्सिमम मिल जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं angular momentum of the particle. देखिए एक बात ध्यान रखिएगा, पार्टिकल की बात करें वो अलग बात हुई, और सिस्टम ऑफ द पार्टिकल की बात करें तो उसमें सभी पार्टिकल्स की वैल्यू को उठा के प्लस किया जाएगा। Angular momentum of the particle, angular momentum, angular momentum of the particle, यह नया वर्ड नहीं है, दिस हेडिंग है, this topic was in the 11th class, सब कुछ वहां पर था, सब वही दोबारा आप पढ़ रहे हैं, ठीक है। <clears throat> याद है आपको डेफिनेशन याद है कि कोई पार्टिकल अगर मोमेंटम मतलब बॉडी घूम रही है, मोमेंट का मतलब ही घूमना होता है, तो अगर कोई बॉडी किसी एक्सिस के चारों ओर घूम रही है तो बॉडी का एक पार्टिकल हम लेने की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं पार्टिकल की, तो पार्टिकल भी घूम रहा होगा। भाई मान लिया आप हमारे ये नाभि में एक छेद कर दो आर पार ऐसे ड्रिल मशीन से, नहीं करना देना, और ऐसे टांग दो हमको और घुमाना शुरू करो, तो हम इस बॉडी से जितने भी हमारे ऑर्गन से सब घूम रहे होंगे ना, तो उसमें से हमने एक पार्टिकल अपनी नाक देखी कि नाक कैसे घूम रही है, ठीक है, यही हम देख रहे हैं।
तो कहते हैं अब कोई बॉडी अगर किसी एक्सिस के चारों ओर घूमती है तो किसी भी पार्टिकल के लीनियर मोमेंटम का जो मोमेंट होता है, <clears throat> moment of the linear momentum, हमने कहा था जिसका मोमेंट आप ले रहे हो उसका एक्सिस ऑफ रोटेशन से उसकी दूरी से मल्टीप्लाई करते हैं। मोमेंट ऑफ द मास ले रहे थे तो आप एम इंटू आर कर रहे थे, मोमेंट ऑफ द फोर्स अभी ले रहे थे तो एफ इंटू आर कर रहे थे, moment of the linear momentum ले रहे हैं तो लीनियर मोमेंटम को आर से मल्टीप्लाई करेंगे। तो लिखिए the moment of the, the moment of the linear momentum, the moment of the linear momentum, moment of the linear momentum of a particle, linear momentum of the particle about axis of rotation, <clears throat> about axis of rotation is known as, is known as the angular momentum of the particle, is known as the angular momentum of the particle. अब एक पार्टिकल को कहीं प्लेन में लेना पड़ेगा, तो ये एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस है। भाई पार्टिकल जहाँ घूम रहा होगा वो एक जगह होगी ना, तो उस जगह को हम क्या कहते हैं, फ्रेम ऑफ रेफरेंस, ठीक है। और ये इसकी एक्सिस ऑफ रोटेशन है या ओरिजिन है जहाँ से दूरियाँ आपको लेनी है। ये हमने एक प्लेन लिया, बोले अभी तो आपने डायग्राम बनाया था फिर दोबारा वही बना रहे हैं, हाँ ठीक है। ये एक पार्टिकल है, इस पार्टिकल का मास है स्मॉल एम, ठीक है, और इसकी यहाँ से जो दूरी है वो आर है, ठीक है। और ये पार्टिकल इस इधर कहीं इसी डायरेक्शन में घूम रहा है, तो उसका लीनियर मोमेंटम हो गया पी, पार्टिकल का नाम दे दो ए। डायग्राम समझ में आया? और जो लीनियर मोमेंटम है, लीनियर मोमेंटम का मतलब वेलोसिटी होती है, लीनियर मोमेंटम की डायरेक्शन वही होती है जो वेलोसिटी की होती है, क्योंकि हम वेलोसिटी को मास से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो एक नई क्वांटिटी हमने डेवलप की थी लीनियर मोमेंटम, यही कहा था। तो नोट करो जरा, let A be a particle, let A be a particle of mass small m, A be a particle of mass small m whose position vector is r, whose position vector is r with respect to origin O. Position vector is r with respect to origin O.
ठीक है। तो the linear momentum of the particle क्या होगा? The linear momentum of the particle, of the particle क्या फॉर्मूला होता है मालूम? Linear momentum P is equal to M into V. तो हम चाहे ये डायरेक्शन P की बतावें, चाहे ये डायरेक्शन V की बतावें, एक्चुअली बॉडी ऐसे घूम रही है पार्टिकल और ऐसे ऐसे इसके चारों ओर घूमेगा, यही है ना। अब आपको डेफिनेशन क्या बताई गई? The moment of the angular momentum, यही तो, sorry, the moment of the linear momentum. तो यानी कि हमको निकालना क्या है? The angular momentum. <clears throat> The angular momentum क्या होगा? Angular momentum. अब Hindi मीडियम में स्टूडेंट यही गड़बड़ होता है, जब आप इंटर में तो Hindi में पढ़ लिया, अब जैसे B.SC में आए वैसे टीचर ने कहा Angular momentum, उसको बड़ा इंटेलिजेंट है, उसको आता है इसे कोणीय संवेग कहते हैं, लेकिन उसको ये नहीं मालूम इसको Angular momentum कहते हैं। अब तो जो विगत आठ दस सालों से बुक्स आती हैं Hindi मीडियम की, उसमें इंग्लिश वर्डिंग्स रहती हैं। हम लोगों के समय तो स्टूडेंट बहुत नालायक थे, Hindi में लिखते थे तो इंग्लिश वर्डिंग लिखते ही नहीं थे, ठीक है, तो ये बड़ी दिक्कत थी। तो Angular momentum को इंडिकेट किससे करते हैं? कहीं कहीं जे से करते हैं, कहीं कहीं पर एल, एल से करते हैं। तो यहाँ पर स्मॉल एल से किया गया है, ठीक है। तो angular momentum with respect to O, with respect to O is given by, इसको स्मॉल एल से करेंगे। देखिए चूंकि जब पार्टिकल की बात करेंगे तो स्मॉल एल लेंगे, और जब बॉडी की बात करेंगे तो कैपिटल एल लेंगे। तो small L is equal to formula होगा आर क्रॉस पी। तो ये आपका Angular momentum हो गया। और अगर हम क्रॉस प्रोडक्ट हटा देंगे तो L is equal to R P sine theta. अब आप एक क्वेश्चन बोल सकते हैं कि जब हम एलेवेंथ क्लास में ए क्रॉस बी लिखते थे तो लिखते थे A B sine theta into N cap. जब एन कैप लिखते थे ना तो जो रिजल्ट होता था वो वेक्टर क्वांटिटी होता था। हमने वेक्टर क्वांटिटी नहीं लिया है, हमने स्केलर वैल्यू ले ली है, उसका मैग्नीट्यूड ले लिया है, यानी हमने इसका मॉड ले लिया है। तो एन कैप का मॉड अपने आप क्या हो गया है, वन हो गया है, ठीक है। जहां पर थीटा क्या है, where theta is the angle, where theta is angle between R and angle between R and P, R और पी के बीच का एंगल थीटा है, ठीक है। देखिए यहाँ कुछ स्पेशल केस हैं। ये जो मोमेंटम है ना, ये मान लेते हैं कि ओ से पास हो रहा है, या ये पार्टिकल ए जो है वो पी की बात करिए, पी ओ से पास हो रहा है, मतलब पार्टिकल पी ओ से पास हो रहा है, मतलब पार्टिकल ऑलरेडी कहाँ पर है, ओ पर ही है। यानी अगर if particle is at O, तो आर की वैल्यू यहाँ पर क्या हो जाएगी, जीरो। और जो पार्टिकल चल रहा है उसमें थीटा जीरो डिग्री हो जाए या वन एट्टी डिग्री हो जाए, तो इन सभी के केस में एल की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। भाई आप R, R P sine theta लिखा ना आपने, आर जीरो कर दो, थीटा जीरो डिग्री कर दो, थीटा वन एट्टी डिग्री कर दो, सब में जो है एल क्या हो जाएगा, जीरो। दूसरी बात, अगर हम बात करें, अ, the angular momentum for the system of particle, angular momentum, अभी तो एक पार्टिकल लिया था ना, momentum of the system of particles, of the system of particles, system of particles कहें या आप पूरी बॉडी ले लें, तो करना क्या होगा, आप इन जितने भी वैल्यू आप भाई जितने भी पार्टिकल होंगे ना सबके आप Angular momentum निकालिए और सबको उठा के ऐड कर दीजिए। तो यानी कि हम ऐसे ही लिखेंगे R I cross P I, ये एक पार्ट I th particle का हो गया, और सिग्मा लगा दिया, ये वेक्टर क्वांटिटी है, और आई की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक है, वन से लेकर के एन तक, ये पूरी बॉडी का आपका Angular momentum कैपिटल एल हो गया। ठीक है, एक पार्टिकल का निकाल लिया हमने, मान एक पार्टिकल आप पार्टिकल नंबर वन है तो उसका होगा R one cross P one plus R two cross P two plus R three cross P three, सबको उठा के ऐड कर दोगे तो सभी का Angular momentum निकल आएगा। ठीक है, तो ये पूरे सिस्टम ऑफ पार्टिकल का Angular momentum होता है। देखिए पहले तो इस टॉपिक का मतलब समझ लीजिए। टॉपिक कह रहा है कि कंजर्वेशन का मतलब कोई चीज़ बदले ना, कंजर्व रहे, फिक्स रहे, है ना, ऑफ Angular momentum. हम Angular momentum की फिक्स होने की बात कर रहे हैं कि Angular momentum चेंज नहीं हो रहा है। ठीक है, अब कब नहीं चेंज होगा, तो पहला केस ले रहे हैं कि Angular momentum हम निकालें विद कांस्टेंट वेलोसिटी, जबकि पार्टिकल कैसे चल रहा हो, जब उसकी वेलोसिटी कांस्टेंट हो, वेलोसिटी की बात हो रही है। ठीक है, तो यानी हम ये दिखाएँगे कि किसी भी पार्टिकल की वेलोसिटी कांस्टेंट कर लेते हैं, ठीक है, और वेलोसिटी कांस्टेंट करने से Angular momentum निकालते हैं, तो हम देखेंगे कंजर्व रहेगी वो, मतलब कांस्टेंट रहेगी। कांस्टेंट होने के और भी तरीके हो सकते हैं, वो तरीका भी बाद में बात करेंगे। तो लिखिए थोड़ी कहानी, if a particle is moving with constant velocity, पहले इसका स्टेटमेंट देना पड़ेगा ना, मतलब फिर समझिएगा, Conservation of momentum में Angular momentum कंजर्व होने के का की, मतलब की एक और कंडीशन भी है, उस कंडीशन को बाद में बात करेंगे। अभी ये कंडीशन दिखाना है कि अगर कोई बॉडी कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रही है तो उस समय उसका Angular momentum कंजर्व है कि नहीं है। ठीक है, तो लिखिए if a particle is moving with constant velocity, if a particle is moving with constant velocity about an axis, about an axis, then the angular momentum of the particle, then the angular momentum of the particle about that axis remains constant, about that axis remains constant. अब इसी को हम प्रूफ करने जा रहे हैं, इसी कॉन्स-, इसी स्टेटमेंट को हम प्रूफ करेंगे। कांस्टेंट कैसे हम प्रूफ करें? हम क्या करेंगे, किसी पार्टिकल का Angular momentum लिखेंगे, उसका चेंज निकालेंगे। भाई कोई चीज़ कांस्टेंट कब प्रूफ होगी? अगर उसका चेंज निकाल लीजिए, टाइम के रेस्पेक्ट में कितना चेंज हो रही है, और चेंज क्या आ जाए, कांस्टेंट आ जाए, जीरो आ जाए, तो चेंज कांस्टेंट या सॉरी चेंज जीरो होना क्या दिखाता है कि वो चीज़ कांस्टेंट है। तो कहेंगे भाई देखिए, the angular momentum of the particle, the angular momentum of the particle, कहीं कहीं पर Angular momentum को जे से लिखते हैं, ठीक है, कंफ्यूज ना होना। Particle is given by L बराबर क्या बताया हमने, आर क्रॉस पी। अब आपको rate of change of momentum चाहिए, तो इसको क्या करेंगे, टाइम के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दीजिए। अब आप कहेंगे चेंज तो ऐसे होता है delta L upon delta T. देखो delta L upon delta T और D L upon D T में अंतर होता है। हमने कहा था ये एवरेज चेंज है, मतलब यहाँ पर एल की वैल्यू और टी के रेस्पेक्ट में बार बार चेंज हो रही है, तो हम या तो एल को नापें या तो टाइम को नापें, दोनों चीज़ को एक साथ हम नहीं नाप सकते। एक हमें केमिस्ट्री में क्लास ट्वेल्थ में एक कंसेप्ट पढ़ाया गया इंटरमीडिएट में, अ, अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, कि हम मोमेंटम और पोजीशन एक साथ मेजर नहीं कर सकते, मोमेंटम टाइम एक साथ मेजर नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पर एल और टी को एक साथ मेजर नहीं कर सकते, तो हमको क्या करना पड़ेगा, अब हम घड़ी भी देखें और आपका रोटेशन थीटा और आर सब देखें, नहीं देख पा रहे हैं, तो हमने क्या किया, घड़ी का बंद कर दो, मतलब टाइम कितना ले लो, जीरो। अब आप कहें टाइम जीरो ले लो, मतलब टाइम जीरो मतलब tends to zero, very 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 small. तो वेरी स्मॉल करने से टाइम देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, केवल एल की वैल्यू हम मेजर कर लेंगे। उसी को हम क्या करते हैं, D L by D T. तो इसको टाइम के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दो, differentiating with respect to T, T के रेस्पेक्ट में इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। डिफ्रेंशिएशन का फॉर्मूला हमने पढ़ा है, वेक्टर का डिफ्रेंशिएशन में ध्यान रखिएगा, है कुछ नहीं है, D L by D T क्या होता है, जब दो फंक्शन मल्टीप्लाई में होते हैं तो डिफ्रेंशिएशन फॉर्मूला क्या होता है, first function into differentiation of second function plus second function differentiation of first function. इसमें हम क्या करते हैं, जहां पर जो है वही उसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए। मतलब पहले किसको डिफ्रेंशिएट करो, D R by D T कर दिया, और क्रॉस में किसको लिख दो, पी को।
पहले इसको भी कर सकते हो, कोई मतलब नहीं, जहां है वहीं करेंगे डिफ्रेंसिएशन। मतलब अगर P को डिफ्रेंशिएट करना है तो R को पहले लिखा रहने दीजिए और प्लस R को लिखा रहने दीजिए cross dp by D T. ये ध्यान रखिए, आप कांस्टेंट वेलोसिटी के बारे में बात कर रहे हैं। अब जरा देखो, d r by D T को पहचानते हैं आप, क्या है ये? D R by D T किस बला का नाम है बताइए? बहुत ध्यान से, बहुत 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 ही सस्ती चीज लिखी हुई है ये। जब हम motion of the centre of mass के बारे में बात कर रहे थे तो वहां पर D R by D T सबसे पहले हमारी मुलाकात इन्हीं से हुई थी। क्या क्या है ये? अरे भाई, दूरी को टाइम से डिवाइड कर रहे हो, डिस्टेंस पॉइंट, भाई आर क्या है, डिस्टेंस है ना। अगर सिंपल भाषा में बात करें तो डिस्टेंस को टाइम से डिवाइड करो, क्या मिलेगा? डिस्टेंस पॉइंट टाइम क्या होता है? अरे डिस्टेंस अपॉन टाइम वेलोसिटी नहीं होती, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो वेलोसिटी तो है, थोड़ा ऊंचा सोचिए, है छोटी सी बात, ठीक है भाई। जैसे कहने आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, तो सिंपल बात हम नहीं बोला, बोली L L H P and I F B H P. अच्छी लग रही नहीं लग रही है? L L H P and I F B H P. तो सुनने वाला भी समझा कि बहुत बड़ी क्वालिफिकेशन है, अपने अपॉइंट कर लिया, अब वो अगला काम नहीं कर पा रहा था, तो बोले आप तो इतने अधिक क्वालिफाइड हैं और आप तो काम ही नहीं कर पा रहे हैं। बोले हमने बताया था अपनी क्वालिफिकेशन, आप कहने क्या कहना एल एल एच पी मतलब, बोले लटक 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 के high school pass, inter fail but high school pass. तो बोले हमने तो वो छुपाया नहीं, हम तो आपको बताए थे, ठीक है। Can what are you, can I am I S. समझे भाई I S है तो बहुत इंटेलिजेंट होगा, अब तला काम ही नहीं कर पा रहा है। बोले आप तो बताए थे I S, बोले अभी भी कह रहे हैं I S, Indian आराम सर्विस, मैं तो आराम करता रहता हूँ, ठीक है। तो ये है वेलोसिटी ही, थोड़ा सा स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखा हुआ है। तो ये हो गई वेलोसिटी क्रॉस, और P को क्या ले सकते हैं, M V plus R cross D by D T of M V. अब जरा सावधान, M तो कांस्टेंट है, जब v का v से क्रॉस करोगे तो वैल्यू क्या आएगी? किसी भी वेक्टर का उसी वेक्टर से क्रॉस प्रोडक्ट क्या होता है भाई? आपका बेसिक कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, क्या होता है? अगर मैं आपसे कहूं v और v का क्रॉस प्रोडक्ट करना है तो v और v के बीच कितना एंगल होता है? V का v से कितना एंगल होता है? जीरो होता है। और क्रॉस प्रोडक्ट में साइन थीटा आता है, और साइन जीरो की वैल्यू क्या होती है? जीरो। तो ये वैल्यू तो जीरो हो गई, तो क्या आ गया? D L by D T is equal to, ये तो जीरो हो गया, प्लस m को बाहर कर दो, m को बाहर निकाल दो, तो m कहीं लिख दो, m को m r cross d v by D T, ठीक है। यहां लिख देंगे where आप यहाँ ब्रैकेट में बाहर लिखेंगे, ठीक है, v cross M V को हमने जीरो किया है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर v कांस्टेंट है ना, v कांस्टेंट है, और कांस्टेंट टर्म को डिफ्रेंशिएट करोगे तो जीरो आएगा ना भाई। आप कहेंगे as v is constant, as v is constant पहले कहा गया था आपसे, so dv by D T की वैल्यू क्या आएगी, जीरो। तो इक्वेशन वन में अगर देखें, सो बाई इक्वेशन वन, तो अगर हम आपसे कहें dl by D T क्या होगा, तो आप कहेंगे जीरो। अब dl by D T zero मतलब क्या हुआ, पहले यहां तक पहुंचिए। अब देखिए चूंकि dv by D T zero होगा तो बाई इसको हटाइए, यहाँ लिखिए सो बाई इक्वेशन वन। तो समझ में आई बात, हमने dv by D T को जीरो क्यों किया, क्योंकि शुरुआत में हमने लिया है कि वेलोसिटी कांस्टेंट होगी तो किसी बॉडी या कोई पार्टिकल का Angular momentum कंजर्व रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, फिक्स रहेगा, ये दिखाना है आपको, ठीक है। दूसरा भी एक कारण है उसका, एक और तरीका भी उसका है, वो बाद में बात करेंगे। तो इक्वेशन वन में लिखो तो आप क्या लिखेंगे, dl by D T is equal to zero. अब किसी का रेट ऑफ चेंज जीरो मतलब क्या होता है, एल इज कांस्टेंट, यानी एल कांस्टेंट होगा। दूसरी तरीके से इसको इंटीग्रेट कर दो, तो इंटीग्रेट करोगे तो इधर एल आएगा, उधर कांस्टेंट आ जाएगा, तो वैसे भी हम कांस्टेंट कह सकते हैं। और सिंपल बोलचाल की भाषा में कि किसी भी चीज़ का चेंज जीरो होने का मतलब क्या होता है, या तो वो चीज़ जीरो हो खुद, लेकिन या वो चीज़ कांस्टेंट हो, तो कांस्टेंट का चेंज जीरो होगा, ठीक है। देखिए हमको Angular momentum, अब चूंकि अब जो हम बा, बात पार्टिकल की नहीं करेंगे, बॉडी की करेंगे, Angular momentum और Torque के बीच रिलेशन निकालना है, ठीक है। तो थोड़ी कहानी लिखिए, मतलब जो प्रूफ होके आएगा वो तो बात की बात है। If external forces are acting on the particles, if external forces are acting on the particles and they ex and they exerts torque, and they exerts torque upon the particle, मतलब फोर्सेस कैसे जो उसमें Torque क्रिएट करें। भाई फोर्स कई तरीके से लग सकता है ना, आपने बहुत सारे पार्टिकल्स लिए और सुनिए ध्यान से, ऐसे धक्का लगा दिया, ये भी तो फोर्स है, तो इसमें तो पार्टिकल आगे मूव कर गया ना। हमने कहा नहीं, हमने पार्टिकल पे ऐसे फोर्स लगाए हैं कि उसमें Torque क्रिएट हो जाए, ठीक है। तो they exerts torque upon the particle so that so that their angular momentum changes with time, their angular momentum changes with time, उसी बारे में बात हम करने जा रहे हैं। तो यानी कि इस डेफिनेशन से क्लियर हो रहा है कि हम कह रहे हैं कि जब हम बहुत सारे फोर्स लगाते हैं तो Torque क्रिएट करने के लिए, तो उससे Torque क्रिएट करते हैं तो Angular momentum चेंज होता है। तो यानी हम ये कहना चाहते हैं कि Angular momentum चेंज किस वजह से होता है, Torque की वजह से। तो यानी Angular momentum का रेट ऑफ चेंज किससे इक्वल होगा, Torque के इक्वल होगा, यही प्रूव करने जा रहे हैं। ठीक है, क्या लिखा, angular momentum changes with time. Paragraph change करके लिखिए, so that their angular momentum changes with time. Paragraph change करके लिखिए, नहीं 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 वो तो लिख चुके होंगे ना, वो तो दोबारा बोल रहे थे। पैराग्राफ चेंज लिखिए, for the system of particles, for the system of particles the total internal torque, the total internal torque on the system due to internal pairs of forces is zero. For the system of particles, the total internal torque on the system due to internal pair of forces is zero. क्या बोला ये? देखो, ये कह रहे हैं एक बॉडी है, यानी सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स है, तो उसके अंदर भी तो फोर्सेस आपस में बॉडी लगा रही होंगी। हो सकता है पार्टिकल्स टकरा रहे हों आपस में, कोलिजन हो रहा हो, भाई एटम्स मूव कर रहे होंगे, कोलाइड हो रहे होंगे, तो उस कोलिजन की वजह से ये जो फोर्सेस आपस में लगते हैं उनको हम कहते हैं internal forces, pair of forces. मतलब दो बॉडी टकराई तो इस बॉडी ने इस पे फोर्स लगाया, इस बॉडी ने इस पे फोर्स लगाया, तो ये जो इंटरनल फोर्स का Torque है वो कितना होगा, जीरो। यानी वो यहाँ पर मायने नहीं रखता है। हम उस फोर्स के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं जो बाहर से हम फोर्स लगा रहे हैं उस बॉडी को घुमाने के लिए। ठीक है, तो अब चलते हैं। अब चूंकि इसमें सिग्मा लगेगा तो लिखने का तरीका अजीब हो जाएगा। The angular momentum, angular momentum of the system, of the system of particles is given by L is equal to, क्या बताया गया था, R I cross P I, और आप केवल बाहर सिग्मा लगा दो। जब आप सिग्मा लगा देते हैं उसका अंडरस्टूड है कि वो आई की वैल्यू वन से लेकर के एन तक ले रहे हैं। ऐसा नहीं कि आप I varying from one to N लिखें ही आपको, लेकिन आपको तो rate of change of momentum चाहिए, तो इसको टाइम के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दो, differentiating with respect to T, तो इधर क्या हो जाएगा, D L by D T is equal to sigma बाहर कर दो। अब देखिए यहाँ पर क्रॉस प्रोडक्ट निकालना आपको आता है, क्या हमने कहा था, इसका डिफ्रेंसिएशन क्रॉस इतना, यानी ये आएगा D R by D T पीछे जो किया था ना वही है, दोबारा कर रहे हैं पी, लेकिन अब रिजल्ट दूसरा हम लेके आ रहे हैं। वहाँ पर जो रिजल्ट हम लेके आए थे उसमें हमने v को कांस्टेंट किया था तो d v by d t zero हो गया था। यहाँ पर रिजल्ट कुछ और लेके हम आ रहे हैं, प्लस आर आई लिखा रहने दीजिए, cross d P by d t, ठीक है। तो ये हो जाएगा एल कैपिटल है ये, तो हो गया d L by d t is equal to sigma. इसको पहचानते हैं, अभी पहचान रहे थे आप थोड़ी देर पहले, बोले आप तो जानते ही हैं, ये पड़ोसी हैं हमारे। ये हो जाएगा V cross M V plus R I cross, इसको पहचानते हैं आप, D P by D T को पहचानते हैं आप। हमने, हमने एम वी नहीं लिखना है क्योंकि हम वेलोसिटी के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। ये इसको पहचानते कभी देखा है आपने? इसको कहाँ देखा है? कहीं वो सड़क पर टहल रहा था, हैं, गोलगप्पे खा रहा था, नहीं मालूम। ध्यान से करिए, Newton second law of motion कहता है कि rate of change of linear momentum is equal to force. Actually ये फोर्स है, यानी ये आपका क्या है, ये एफ आई है, ठीक है, है ना, इसी कहते हैं ना। आप लिखेंगे वेयर जो D P by D T है वो क्या है, एफ आई है। ये एक्सटर्नल फोर्स है, ये कौन सा फोर्स होगा, एक्सटर्नल फोर्स, बाद में लिखेंगे हम। तो देखिए यहाँ पर क्या आएगा, D L by D T is equal to sigma sigma, ये क्या है, इसकी वैल्यू क्या होगी, तो जीरो हो जाएगी क्योंकि we cross we zero होता है, और ये, ये बचेगा आपका sigma R I cross F I. इसको पहचानते हैं क्या है ये, ये क्या है, R I cross F I क्या होता है, मो-, मोमेंट ऑफ द फोर्स है ना, यही तो Torque है, यानी ये Torque है, यानी ये टाउ आई है, या इसको हम कह सकते हैं टाउ मैक्सिमम, टाउ एक्सटर्नल, ये एक्सटर्नल Torque है। यानी ये आपको लिखा D L by D T is equal to tau external, मतलब जो rate of change of angular momentum है वो टोटल एक्सटर्नल Torque के बराबर होता है, यानी ये वो एक्सटर्नल फोर्स है जो किसी बॉडी को घुमा रहा है, वही Torque है। समझ में बात नहीं आई, नोट करिए। अब आप इस स्टेटमेंट को, स्टेट मतलब जो मैथमेटिकल स्टेटमेंट है इसको लिख लीजिए, लिखिए हेंस, हेंस। अब देखो आप rate of change of momentum लिखते हैं तो भाई कौन सा रेट ऑफ चेंज, किसके रेस्पेक्ट में चेंज हो रहा है, दूरी के साथ चेंज हो रहा है, टाइम के साथ चेंज हो रहा है, प्लेस के साथ चेंज हो रहा है। तो लिखिए the time rate of change of, the time rate of change of total angular momentum of the system, the time rate of change of total angular momentum of a system of particles, Time rate of change of total angular momentum of a system of particles about the origin, about the origin is equal to the sum of the external torques, the sum of the external torques acting on the system, acting on the system. ठीक है, अब यहाँ पर एक स्पेशल केस हम बता रहे हैं, उसको ध्यान से समझिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट केस है, special case. If external torque जो है वो जीरो हो जाए, मतलब dl by dt is equal to zero हो जाए, यानी एल कांस्टेंट हो जाएगा ना, एल इज, ठीक है। अभी थोड़ी देर पहले भी आप यही बात कर रहे थे, लेकिन वहाँ आपने दे रखा था कि वेलोसिटी इज कांस्टेंट। क्या आपने देखा कि अगर किसी सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स में कोई एक्सटर्नल Torque एक्ट ना करे, मतलब आप जबरदस्ती उसको घुमाइए नहीं, अंदर अंदर के पार्टिकल टकरा रहे हैं, घूम रहे हैं, उसको मतलब नहीं है, तो उस पर जो टोटल जो उसका जो Angular momentum होगा वो क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। लिख सकते हैं, कह सकते हैं ना। तो दिस शोज दैट, स्टेटमेंट लिखो, this shows that if the external torque acting on a particle is zero, acting on a system of particle, if the external torque acting on the system of particle is zero, then its angular momentum remains conserved, then its angular momentum remains conserved. तो अगर आपसे conservation of angular momentum की बात की जाए तो आपको यही करना है, आप नहीं समझे? अगर आपसे बात की जाए conservation of angular momentum तो यहाँ पूरा प्रूफ करके ये, ये शो करना है। और जब वेलोसिटी कांस्टेंट का एक अलग से आ जाए कि वेलोसिटी कांस्टेंट है तब वो अलग केस होगा। ठीक है, ठीक कर लीजिए।